Hello Everyone तो कैसे हैं आप लोग देखे आज हम लोग माखानी की पैकिंग करेंगे रेडीमेड रैपर आप लोग को मैं अवेलेबल करा के दूँगा उसको लीजी आप लोग रेडीमेड माखाना खरीदिये देखे आप दो काम कर सकते हैं एक तो रो मखाना ले सकते हैं आप 400 रुपे, 500 रुपे, 600 रुपे, 700 रुपे जितने रुपे भी आप किलो ले उसकी 200 ग्राम की पैकिंग करें 200 ग्राम, 200 ग्राम, अलग अलग रैपर आपको मैं अवेलेबल करा दूँगा उसमें पैक करिए और आसानी से मार्केट मिलेके चले जाईए मनुफेक्ट्रिंग डेट, FFSI नमबर अगर यह सब आपके पास है तो श्टिकर बना के उसके लगा सकते है स्टैम्प पीछे लगा सकते है एक्सपार डेट के लिए ताकि किस दिन आपने उसका मार्केट पहुचाया वो डेट उसपे आप लगा सकते है श्टिकर बनके उसपे लग सकता है यह है रैपर यह पूरा पोर्शन देख लिए आप यह पूरा पोर्शन ब्लैक है इस ब्लैक पोर्शन पे आप अराम से देखिए MRP, batch number और पैक डॉन, किस डेट को आपने पैक किया है अराम से एक चोको और श्टिकर बना के आप और यहां लगा सकते हैं अब आए इसके अंदर फिल करते हैं और फिर सील करके देखते हैं तेकि इसमें आप या तो रोग कर सकते हैं और फिर जो मैंने रोश्टिंग का प्रोसेस आप लोग को बता रखता है हाणने में आप लोग रोश्ट करिए और उसके बाद इसमें पैक करके सेल करते हैं तो आए पहले इसमें फिल करते हैं और उसके बाद सील करते हैं तो यह है हमारा मखाना इसके अंदर में करेंगे आप वेट मशीन पर पहले इसको वेट करेंगे और फिर उसके बाद फिल करेंगे खुद के दुकान के लिए आप कर सकते हैं या दूसरों को दे सकते हैं बहुत सारे उपाय आपके पास हैं करने वाला होना चाहिए बस सब बिखता है मार्केड में जाएंगे सब बिखेगा अब नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा इसी मखाने को कैसे आप फ्लेवर्ड करके और जैसे नम्कीन अमने निकाला तो उसी तरीके से आप मखाना भी निकाल सकते हैं यह प्रोसेस इसलिए करके मैं आप लोग को दिखाते रहता हैं कि किसी एक आदमी के भी जान बना जाए कम पैसे में मार्केट के अंदर आ जाए इसमें ऐसे लगाई आप और यह एक बार में सीलो हो जाए इस तरीके से बहुत सारे हैं बैक टू बैक वीडियो लेक आता रहूंगा आप लोग देखते रहिए तो मिलेंगे फिर ऐसे किसी एक तक तक के लिए अलहाफिस